स्वागत है दोस्तों आपका Exam Guru चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे immolate का हिंदी में क्या मतलब होता है। immolate का हिंदी में मतलब होता है बलिदान करना या यज्ञ का। यह शब्द किसी व्यक्ति या जीव का बलिदान करने को संकेत करता है, यानी किसी भी चीज़ के लिए, खासकर जो यज्ञ होता है उसके लिए किसी व्यक्ति का बलिदान कर देना या किसी जीव का। अब यहाँ पर बलिदान कई प्रकार का हो सकता है। एक तो जो होता है जिसमें मार दिया जाता है, एक होता है जिसमें जो है वो अपना पूरा टाइम ही लगा देता है, तो वो भी क्या कर रहा है, वो अपना बलिदान ही दे रहा है, ठीक है, जीवन का। तो किसी भी प्रकार का जो बलिदान होता है उसके लिए हम immolate word का प्रयोग करते हैं। Sentence में इस वर्ड का प्रयोग किस प्रकार होगा? उसने अपने धर्म के लिए अपना बचपन बलिदान कर दिया। He immolated his childhood for his religion. तो यहाँ पर वो किसका बलिदान कर रहा है? वो अपने बचपन का बलिदान कर रहा है, उसको immolate कर रहा है। वे देवताओं को भेंट के रूप में एक बकरी का वध कर रहे थे। They were immolating a goat as an offering to the deities. तो यहाँ पर किसका बलिदान हो रहा है? बकरी का बलिदान हो रहा है, immolate हो रहा है। तो immolate का अर्थ होता है बलिदान करना। यही था दोस्तों इस वीडियो। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.